इतने समय से मैं वीडियो में आपसे कहता आ रहा हूँ मार्केट को बाईस तीन सौ के ऊपर टिकना चाहिए और फाइनली आज मार्केट टिक भी गया क्लोजिंग बेसिस पे। बट एक बात ध्यान से समझने की बात यह, कोई भी बुलिश कैंडल ऐसा नहीं हुआ कि जिसकी ओपनिंग भी ऊपर हो और कहीं ना कहीं क्लोजिंग भी ऊपर हो, बट क्लोजिंग आज फिर भी बाईस तीन सौ के ऊपर रही, जो कि अपने आप में पॉजिटिव साइन है और हो सकता है आने वाले दिनों में आपको तेईस हजार रुपए के भी बाजार दर्शन करा दे। बाजार को अगर आप ध्यान से समझते हैं, बाजार में कल जो नंबर्स आए थे जीडीपी नंबर्स, उन नंबर्स के बेसिस पे बाजार में ये एक तेजी देखने को मिली। अदरवाइज बाजार तो फिर वैसा ही एक प्रॉफिट बुकिंग के मोड में था। तो जो एक बड़ी रिकवरी आज दिखाई वो केवल नंबर्स के बेसिस पे आपको दिखाई दी। तो बाजार को अगले हफ्ते, हालांकि ये जो इस वीडियो का हम एनालिसिस कर रहे हैं ये Saturday का कर रहे हैं, यानी कि 2 मार्च Saturday को मार्केट कल को खुला रहेगा। किस समय खुलेगा? 9:15 से 10 बजे तक खुलेगा। 45 मिनट का एक ट्रेडिंग सेशन होगा। उसके बाद 11:30 बजे से 12:30 बजे का एक ट्रेडिंग सेशन एनएससी की तरफ से स्पेशल ट्रेडिंग सेशन रखा गया है। वो ट्रेडिंग सेशन चेक करने के लिए रखा गया है ताकि कोई इन फ्यूचर कोई इंसिडेंट होता है एनएससी के साथ में, कोई सर्वर फेल हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो उसके चलते एक trading session, special trading session ये रखा गया। तो एफएनओ में इक्विटी मार्केट में ट्रेडिंग चलेगी कल को, कमोडिटी मार्केट में कोई ट्रेडिंग नहीं होगी। तो अभी फिलहाल इस वीडियो में एनालिसिस हम कल का ही कर रहे हैं। कल को मार्केट जो थोड़ा बहुत भी कुछ टाइम जो भी खुलेगा वो किस डायरेक्शन में बाजार घूम सकता है। अभी फिलहाल के लिए ट्रेंड ओवरऑल पॉजिटिव बाजार का। अगर अभी तक आप इस चैनल पे न्यू है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्रेस दी बेल आइकन, ताकि सभी अपडेट्स मार्केट की आपको तुरंत मिल सके कमोडिटी मार्केट के साथ साथ। तो स्मार्ट TRADING ACADEMY पे आपको मिलते हैं लेटेस्ट लेवल जहां से मार्केट प्राइस एक्शन बना के घूम सकता है। कल के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल, अलर्ट लेवल बाईस चार सौ का है। मार्केट ने क्लोजिंग जो दी है बाईस तीन सौ छब्बीस की क्लोजिंग बाजार ने दी है। तो मार्केट कल को गैप अप ओपनिंग होती है, मान लो साठ सत्तर पॉइंट गैप अप ओपनिंग होता है तो आपको यहाँ फंसना नहीं है, ठीक है। मान लो रेड कैंडल बना के यहाँ से बाजार घूम सकता है यू टर्न लेके। तो यहाँ पे अगर आपको बियरिश प्राइस एक्शन मिल जाता है बाईस चार सौ, बाईस चार सौ पचास की रेंज में, तो आप एक पुट साइड एंट्री प्लान कर सकते हैं बियरिश प्राइस एक्शन बनने पर। तो प्राइस एक्शन क्या बन रहा है वो तो उसी समय आपको पता चलेगा। तो मैं दोनों तरफ के लेवल्स इसलिए आपको बताता हूँ। बाजार को अगर ऊपर जाना है तो बाईस चार सौ पचास के ऊपर बाजार को टिकना चाहिए, तभी बाजार ऊपर जा पाएगा बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ पचास की तरफ। अदरवाइज यहाँ से क्या होगा, यहाँ से यू टर्न लेता हुआ घूमेगा या फिर गैप अप ही यहीं होगा और नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो सपोर्ट कहाँ बनेगा, बाजार का सपोर्ट यहीं बन जाएगा बाईस तीन सौ का। बाजार अगर यहीं पे ओपनिंग हो रही है बाईस चार सौ का तो आराम से बाईस तीन सौ तक तो आ ही सकता है बाजार आराम से। अगर बाजार बाईस तीन सौ के भी नीचे चलता है तो फिर और सेलिंग प्रेशर पे कंटिन्यू होता हुआ बाजार में दिखाई देगा। बाईस दो सौ और बाईस एक सौ तीस रुपए का सपोर्ट है बाजार का। हालांकि अगर लेवल्स देखें तो बाईस हजार पे पुट राइटर बैठे हुए हैं इसके आसपास, तो एक अलर्ट लेवल है ये।
मार्केट के लिए बाईस हजार का एक मेजर सपोर्ट है बाजार का। तो ये है निफ्टी का एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में अगर आप ध्यान से देखें सैंतालीस चार सौ का कल के लिए अलर्ट लेवल है। बाजार ने क्लोजिंग दी forty seven thousand two fifty five rupees की। मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपनिंग दे रहा है रेड कैंडल बना के, तो यहाँ से दोबारा नीचे आ सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। बट अगर बाजार सैंतालीस चार सौ पचास रुपए का भी लेवल होल्ड करता है तो बाजार ऊपर निकल जाएगा। कहाँ तक के लेवल ऊपर की तरफ बाजार में सैंतालीस सात सौ और अड़तालीस हजार रुपए के लेवल ऊपर की तरफ दिखाई देते हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल अप ट्रेंड में बाजार, हर्डल बाजार का यही है सैंतालीस चार सौ, सैंतालीस चार सौ पचास रुपए की रेंज, ये रेंज है कल के लिए, ठीक है। हालांकि ट्रेडिंग बहुत कम टाइम होगी बाजार में, और इस जगह अगर बाजार में आप बियरिश प्राइस एक्शन मिलता है तो सपोर्ट ले सकता है नीचे की तरफ फोर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का और forty six six forty rupees के आसपास का ये सपोर्ट बनेगा बाजार का। अच्छा डिमांड जोन कहाँ है? ये डिमांड जोन अच्छा है, छियालीस छः सौ पचास रुपये के आसपास का अच्छा डिमांड जोन है। उसके नीचे फिर बेस्ट डिमांड जोन बनेगा पैंतालीस आठ सौ का, जहाँ पे एक मेजर सपोर्ट बाजार का है forty five thousand eight hundred rupees के आसपास। तो दो इंपॉर्टेंट लेवल, एक ये वाला और ये वाला, ये इंपॉर्टेंट है कल के लिए। कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.